तो हाय प्यारे student, welcome to selection coaching. आपका अपने चैनल सिलेक्शन कोचिंग में एक बार फिर से welcome करते हैं। तो फाइनली आज मैं आपके सामने एक नए टारगेट के साथ CHS 2021 के जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत खुशखबरी है, क्योंकि मैं Arihant book solution आपके सामने करवाऊंगा। Arihant बुक से एक एक क्वेश्चन को चैप्टर वाइज हम लोग करेंगे और पी और उसको प्लेलिस्ट आपको प्रोवाइड हो जाएगी। तो आप अच्छे से अपनी तैयारी करिए। CHS के एग्जाम होंगे भी पोस्टपोन हुए हैं, तो ऐसा ना मान के चलें कि आपके एग्जाम नहीं होंगे। भरोसा करके पढ़िए, मैं आपको सिलेक्शन तक पहुंचाऊंगा ज़रूर। तो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बच्चे इसमें दिया है अस्सी हजार, क्या दिया है अस्सी हजार का मतलब अस्सी के बाद तीन जीरो होंगे, नौ सौ पाँच, नौ सौ पाँच का मतलब ये, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो इसमें तो कुछ करना नहीं ज़्यादा था, ठीक है। इसमें कह रहा है बच्चों को शब्दों में लिखिए। पहले ध्यान रखना है बच्चों, ऐसे क्वेश्चन जिसको बिल्कुल नहीं आ रहा है, जो एकदम सीख रहे हैं उनके लिए मैं तरीका एकदम बता दे रहा हूँ। बच्चे यहाँ क्या करेंगे, पहले इसको इकाई बोलते हैं, इसको बच्चों दहाई बोलते हैं, इसको हजार बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ क्या आ जाएगा, दस हजार हो जाएगा बच्चों, दस हजार हो जाएगा। और यहाँ क्या आ जाएगा आपका, यहाँ देखिए इकाई दहाई सैकड़ा, देखिए सैकड़ा तो हम भूल ही गए, ठीक है। एक मिनट इसको मैं फिर से लिखता हूँ, four six triple zero five था, थ्री जीरो ही था, ठीक है ना। तो आपका इकाई हो जाएगा बच्चों, ये दहाई हो जाएगा बच्चों, और ये आपका सैकड़ा हो जाएगा बच्चों, ये आपका हजार हो जाएगा, ये दस हजार हो जाएगा, और ये आपका लाख हो जाएगा। अब बच्चे जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनको बोलते हैं ये वंस हो जाएगा, ये टेंथ्स हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा आपका हंड्रेड हो जाएगा बच्चों, ये हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। और ये हो जाएगा बच्चों थाउजेंड हो जाएगा, और ये टेन थाउजेंड हो जाएगा, और ये लाख हो जाएगा। क्लियर है? चलिए यहाँ कह रहा है शब्दों में लिखना है, इसको वर्ड में कन्वर्ट करना है। तो देखिए बच्चों पहले समझो, अगर मैं फोर ले रहा हूँ, फोर ले रहा हूँ, इसके बाद कितने डिजिट आ रहे हैं बच्चों, फाइव डिजिट आ रहे हैं। कितने डिजिट आ रहे हैं, फाइव डिजिट। और बताइए लाख में कितने डिजिट होते हैं, तो फाइव डिजिट होते हैं। और ये एल पर ये लाख भी आ रहा है, मतलब लाख चार पे आ रहा है, तो चार लाख तो एकदम कंफर्म होगा, चार लाख, ठीक है। अब देखिए यार साठ, अगर देखिए एक बात समझिए आप, दस जब लिया जाएगा, दस हजार जब बोला जाएगा, दो अंक को एक साथ लेना पड़ेगा। जब दस एक साथ दस हजार, यहाँ देखिए दस हजार बोला जा रहा है, जब दस हजार आएगा तो दो अंक को एक साथ लेना पड़ेगा। दो हजार, दो अंक का मतलब चार लाख साठ हजार, चार लाख, चार लाख, देखिए यहाँ क्या लिखा है साठ हजार पाँच, ऑप्शन सी हो जाएगा। तो इसका मतलब मैं तरीका सिखा रहा हूँ नहीं, आप तो ऐसे जल्दी से बोल सकते हैं।
ये चार लाख साठ हजार पाँच, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? थर्ड। अगला देखिए संख्या तीन जीरो सात फोर यहाँ सिक्स है, three zero seven four six के अंकों का स्थानीय मान, अंकों का स्थानीय मान सबसे अधिक है। देखिए अधिक होने का मतलब क्या होना चाहिए बच्चों, जो सबसे पहले आएगा, जिसका अब अधिक का मतलब सबका स्थानीय मान निकालो, बताओ इससे अधिक कोई हो सकता है क्या? जो सबसे पहले आएगा वही सबसे अधिक होगा स्थानीय मान उसी का, तो आपका हो जाएगा तीन का स्थानीय मान सबसे अधिक होगा, तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। एक चीज और बच्चों यहाँ समझ लीजिए, इसको स्थानीय मान को क्या बोलते हैं? प्लेस वैल्यू बोलते हैं। एक फेस वैल्यू भी होता है बच्चों। फेस वैल्यू का मतलब क्या होता है? जिसको जा, जातीय मान बोलते हैं बच्चों, जातीय मान, या इसी को अंकीय मान बोलते हैं। तो ये बच्चे ध्यान रखेंगे, अंकीय मान का मतलब जैसे हम तीन का अंकीय मान निकालते तो तीन हो जाता, जीरो का अंकीय मान जीरो हो जाता, सात का अंकीय मान सात हो जाता, मतलब जिसके अंक का अंकीय मान बोलेगा वही अंक उसका आंसर होगा। तो बात आपको समझ में आ गई, हो सकता है आगे क्वेश्चन मिले। नौ का स्थानीय मान नौ, नौ यहाँ है, कितने अंक हैं इसके बाद? चार अंक, तो नौ में कितने जीरो लग जाएंगे? चार जीरो लग जाएंगे। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर करें तो कह रहा है पांच अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी का अंतर। अगर हमें बड़ी लिखना है बच्चों, पांच अंक की बड़ी लिखना है, लार्जेस्ट नंबर ऑफ फाइव डिजिट लिखना है, तो फाइव टाइम्स नाइन को लिख देंगे, फाइव टाइम्स नाइन लिख देंगे। और छोटी संख्या लिखने के वन लिखकर दो फोर जीरो लगा देंगे। फाइव अंक लिखना है फोर जीरो, सिक्स अंक का लिखना है तो वन लिखकर फाइव जीरो। यह देखिए इसको क्या करना है बच्चों, अंतर का मतलब माइनस, यहाँ नाइन आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, एट आ जाएगा, मतलब एट और फोर टाइम्स नाइन होगा। एट और four times nine option first में है बच्चों। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े बच्चों, तो अगला क्वेश्चन दिया है किसी संख्या को नौ से भाग देने पर भागफल इतना, शेषफल इतना। तो एक चीज समझिए, रिलेशन क्या होता है, भाज्य बराबर आप जानते हैं, भाज्य बराबर होता है बच्चों भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। तो ये आपको पता होना चाहिए। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए डिविडेंड is equal to होता है divisor into quotient plus remainder. याद रखेंगे ये रिलेशन होता है। अब ये क्या होंगे, जिससे हम भाग देते हैं वो भाजक कहलाता है, जितना भाग आता है, जितनी बार हम ले जाते हैं वो भागफल कहलाता है, जो शेष आता है आप जानते हैं शेषफल कहलाएगा, और जिस जो जिसमें भाग दिया जा रहा है वो भाज्य कहलाता है। तो कह रहा है किसी संख्या को नौ से भाग देने पर, जब नौ से भाग देंगे हमारा भाजक होगा, भाजक गुणे भागफल, भागफल बारह प्लस शेष कितना है सात है, बराबर किसके होगा भाज्य के, मतलब वही संख्या हो जाएगी। तो नौ आठ बारह नौ एक सौ आठ, बारह जोड़ देंगे एक हज़ार पंद्रह सॉरी एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह आपके आंसर होंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा, एक सौ पंद्रह ऑप्शन सी में है, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए दिया है पाँच सौ तिरालीस में छोटी से छोटी संख्या क्या घटाई जाए कि शेष बची संख्या, शेष बची संख्या आठ से पूर्णतया विभाजित हो जाए। जब बच्चा ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप उसी संख्या से उसमें भाग लगा दो, किससे, जिससे भाग देने की बात करेगा। कितना कह रहा है, बची संख्या आठ से जब कट रहा है तो आठ से ही भाग लगाओ। चलिए भाग लगाते हैं, आठ चौक बत्तीस, आठ पाँच चालीस, आठ छंग अड़तालीस, आठ से छप्पन ज़्यादा हो जाएगा तो आठ छंग अड़तालीस, यहाँ अड़तालीस करेंगे, माइनस करेंगे तो बच्चों यहाँ आ जाएगा चौदह में छः आ जाएगा, तीन उतारेंगे, आठ नौ आठ छंग अड़तालीस, आठ से छप्पन, आठ नौ चौंसठ ज़्यादा हो जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, तो छप्पन यहाँ माइनस करेंगे। अब शेष जो आएगा वही हमारा आंसर होगा शेष। देखिए शेष यहाँ कर लीजिए तो यह हो जाएगा तेरह, तेरह में से छः जाएंगे तो सात आएगा, इसका मतलब सात हमारा शेष आया। अगर यही संख्या बच्चों इसमें हम घटा दें तो पूरा पूरा भाग चला जाएगा। मतलब आपको समझाना चाहते हैं कि जो शेष आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन डी इसमें राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भाजक, भागफल और शेषफल दिया है, ठीक है ना, भाजक। तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को हम लोग कंप्लीट करते हैं। इसमें दिया भाजक दिया है ना, और भागफल दिए, शेषफल दिए, तो भाज्य निकालना है। अभी हम लोग रिलेटिव, इसका रिलेशन क्या समझे बच्चों, हम लोग अभी समझे कि सर भाज्य बराबर आप जानते हैं, कहेंगे बच्चा हाँ मुझे पता है सर, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, हम लोग ये चीज़ जानते हैं। तो चलिए हम जानते हैं तो इसी में रख दीजिए। बत्तीस है, देखिए भाजक आपसे बोले बोला है भाजक 132 होगा तो 132, भागफल दूसरे नंबर बोला तो उनतीस भागफल होगा, शेषफल बारह है तो बाद में बारह हो जाएगा। अब इसको गुणा करना है तो गुणा हम लोग यहाँ कर लेते हैं, 132 में उनतीस से गुणा करना है, नौ दूनी अठारह की आठ, नौ तीन सत्ताईस, अट्ठाईस हासिल दो जाएगा, नौ एक नौ दो ग्यारह, दो से काटेंगे तो दो दूना चार, दो तीन छः, दो एक कम दो, जोड़ेंगे बच्चों तो यहाँ आ जाएगा आठ, चार बारह हो जाएगा, छः एक सात एक आठ हो जाएगा, दो एक तीन अड़तीस, अट्ठाईस हो जाएगा, अड़तीस अट्ठाईस हो जाएगा, अड़तीस अट्ठाईस हो जाएगा। अब प्लस कितना जोड़ देंगे बच्चों, ये बारह जोड़ देंगे तो अड़तीस चालीस आपका आंसर आ जाएगा। चूँकि बारह जब अड़तीस अट्ठाईस में जोड़ेंगे तो एक सौ अड़तीस चालीस हो जाएगा।
अड़तीस चालीस आपका आंसर आ जाएगा। भाज्य क्या हो जाएगा बच्चों, अड़तीस चालीस, ऑप्शन है जी है, ऑप्शन डी। तो मैं आपको सिखाते चल रहा हूँ, आप सीखते चलिए, बिल्कुल आप कर पाएंगे। देखिए इसी पे आधारित फिर क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ आपसे क्या निकालना है, भाज्य भाजक शेषफल दिया है तो भागफल निकालना है। चलिए कोई बात नहीं, पहले भाजक दिया, हम जानते हैं भाजक बराबर, भाजक कितना है उन्नीस हज़ार पाँच सौ सत्तासी। भाजक बराबर होता है भाग, भाग, भाजक, सॉरी मैं फिर से थोड़ा सा समझा रहा हूँ। भाज्य बराबर हम लोग जानते हैं बच्चों, भाज्य बराबर होता है भाजक भागफल प्लस शेषफल, ये हम लोग जानते हैं। तो देखिए हमें भाज्य दिया है, भाज्य दिया उन्नीस हजार पाँच सौ सत्तासी, उन्नीस हजार पाँच सौ सत्तासी। भाजक हमें दिया है, भाजक दिया है एक सौ छप्पन इंटू भाजक भागफल हमें निकालना है तो भागफल यक्स मान लो, यक्स मान लो, चूँकि बार बार लिखने से अच्छा छोटा कर लो। शेषफल दिए बच्चों सत्तासी रख दीजिए। ये बच्चों इधर जब जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, तो सत्तासी ऐसे घटा लो, ऐसे घटा लो। कैसे घटा लेंगे, ऐसे घटा लेते हैं। तो हम ये सत्तासी जब घटाएंगे तो ये जीरो जीरो हो जाएगा, चूँकि घट जाएगा। सात में सात गया जीरो, आठ में आठ गया जीरो, पाँच नौ और एक, और बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, बराबर कितना आ जाएगा, ठीक है एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन इंटू क्या हो जाएगा, यक्स हो जाएगा। जब यक्स बराबर लेंगे तो बच्चों इधर मैं कर देता हूँ, एक्स बराबर लेंगे तो उन्नीस डबल जीरो बटे एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन इधर कर देते हैं तो उन्नीस है डबल जीरो है बटे कितना है बच्चों, एक सौ छप्पन है। इससे हम लोग भाग लगा देंगे। जब इससे हम लोग भाग लगाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, और आंसर आएगा तो कैसे आएगा वो समझिए। इसका मतलब हम पहले इसको काटेंगे, किससे काटेंगे, पहले दो से काट लो, तीन से काट लो, चार से, चार से काट लो, ठीक है, चार से काट लीजिए। या ऐसा सोचो कितनी बार जाएगा, हम ऐसा सोचें जैसे पचहत्तर है, ये भी पाँच है, एक सौ पच्चीस है, तो इसको क्या करते हैं हम लोग बच्चों, भाग लगा देते हैं, ठीक है। इसका हम क्या कर लेते हैं, भाग लगा लेते हैं। तो भाग लगाने से मतलब काट लीजिए इसको, चार से काट जाएगा, चार से इसको काट लीजिए। देखिए ये पच्चीस सौ काट रहे हैं तो चार पच्चीस सौ में यहाँ पच्चीस आ गया, चार से यहाँ काट रहे हैं तो कितना आ जाएगा, चार तीन या बारह, ठीक है, चार चौक सोलह ज़्यादा हो जाए, चार तीन बारह, चार नौ छत्तीस। अब तेरह से काट लीजिए, तेरह तेरह उनतालीस, तेरह कम तेरह, कितना बचा बच्चों यहाँ पाँच, तो तेरह पच्चीस पैंसठ, तीन बचे पंद्रह, तो यहाँ पाँच बचा बच्चों, यहाँ पच्चीस बचा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, आंसर आपका कितना आ जाएगा एक सौ पच्चीस, ऑप्शन सी।
क्लियर है? कहेंगे हाँ सर आ रहा है सर, हम तो बहुत तेज समझ पा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। कह रहा चार अंकों की बड़ी संख्या बड़ी से बड़ी और तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या का अंतर। अब बड़ी से बड़ी है तो हम कहेंगे सर बिल्कुल हमको आता है, चार अंकों की चार बार नौ लिखेंगे, तीन अंकों की छोटा लिखना है तो एक लिखकर दो जीरो लगा देंगे तो हो जाएगा अंतर का मतलब जी हम जानते हैं घटाना। Nine nine eight nine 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 eight nine nine option C. चलिए हम अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कह रहा है इससे बनने वाली सबसे बड़ी संख्या। ठीक है, बड़ा बनाना है तो पहले बड़े अंक को पहले लिखो, नौ बड़ा है उससे छोटा कौन है, उससे छोटा आठ है, फिर उससे छोटा कौन है, कहेंगे सात है, फिर कौन है तीन है। ऐसे इसको बोलते हैं और वही कम डिसेंडिंग ऑर्डर, इसको बोलते हैं बच्चों डिक्रीजिंग ऑर्डर भी बोलते थे, वही फॉर्म में लिख देना है। देखिए अठानवे तिहत्तर ऑप्शन बी, खत्म क्वेश्चन। ये वाला क्वेश्चन देखिए बच्चों, कह रहा किसी संख्या, कह रहा है समझिए ध्यान से, तिरालीस अठारह मैं कह रहा किस संख्या से भाग दे, हमें नहीं पता है बच्चों, हम कहेंगे हम यक्स से देंगे, मुझे मालूम नहीं तो हम यक्स से दे देंगे। कह रहा भागफल सत्रह तो सत्रह कर दो। अब देखिए ये तिर्यक गुणा हो जाता है बच्चों, जिसको नहीं समझ देखिए इसका गुणा इसमें, इसका गुणा इसमें, मतलब सत्रह का गुणा यक्स में, अब बराबर में एक का गुणा किसी भी करेंगे संख्या वही आती है, मतलब तिरालीस अठारह ही होगा। अब ये सत्रह यक्स बराबर लेंगे तो बच्चों तिरालीस अठारह बटे सत्रह, सत्रह से काट लीजिए तो ये सत्रह से कट जाएगा, सत्रह दूना चौंतीस, सत्रह इक्यावन ज़्यादा हो जाएगा, सत्रह दूना चौंतीस, चौंतीस मतलब छः तीन नौ, अब सत्रह दूना चौंतीस कितना हो जाएगा दो, अब दो किसी ऑप्शन में, सभी ऑप्शन में दो दो है ऑप्शन पहला। अब कितना बचा तो इधर बचा सर सत्रह दूना चौंतीस छः और इधर से बचा तीन नौ, नौ मतलब इक्यानवे, तो सत्रह इक्यावन, सत्रह चौको अड़सठ, सत्रह पच्चीस पचासी, सत्रह छक्का एक सौ दो हो जाएगा। सो सत्रह पच्चीस पचासी सर हम कर लेंगे, इक्यानवे हुआ तो छः और बचा, सत्रह चौको अड़सठ हो गया, तो कहेंगे सर दो सौ चौवन आंसर आया है, ऑप्शन है सर, पहला ऑप्शन है बिल्कुल, हो गया आपका आंसर, क्लियर है, ओके। अगला कह रहा कि इसमें क्या जोड़ें कि बारह से भाग देने पर भागफल इतना आता, हमें नहीं पता है क्या जोड़ा जाए, तो हम जैसे क्वेश्चन में कह रहा है उनतीस दस में क्या जोड़े, तो हम कहेंगे इसमें कुछ नहीं पता तो हम कहेंगे यक्स ही जोड़ेंगे। जोड़ने से जोड़ने जोड़े की बारह से भाग देना, जोड़ने पर यक्स जोड़ने पर कह रहा है बारह से भाग देने पर, बारह से भाग भी लगा दिए, कह रहा है दो सौ तिरासी प्राप्त होता है, दो सौ तिरालीस कर दो तुम। अब उनतीस फिर तिर्यक गुणा वाला नियम, इसका गुणा इसमें, इसका गुणा इसमें, तो उनतीस दस प्लस यक्स, बारह का गुणा करो, बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस तीन इक्यावन बच्चों होता, हासिल पाँच हो जाएगा, हासिल पाँच हो जाएगा, और बारह दूना चौबीस, पाँच उनतीस। अब कहेंगे सर ये इधर आएगा तो घट जाएगा, घटा दो तो यक्स बराबर आ जाएगा उनतीस सोलह में उनतीस दस घट जाएगा, उनतीस जब घटेगा तो आ जाएगा आंसर छः, छः आ जाएगा। मतलब क्या जोड़ा गया तो यक्स का मान आ गया छः, ऑप्शन डी। क्लियर है? हाँ मुझे आ रहा है सर, क्लियर ही है। अब देखिए seven five eight seven plus one six one three minus two six zero zero. कहेंगे सर मुझे घटाना है, चलिए घटा लो, मैं कहना घटा लो। तो यहाँ सर सात तीन दस हो रहा है और दस में जीरो जा रहा है तो कितना आ रहा है, ऐसे जोड़ लो। कहेंगे नहीं पता है, चलो ऐसे जोड़ लो, इन दोनों को जोड़ लो तब घटाओ, नहीं तो दूसरा नियम है उससे कर लो। तो सात तीन दस हो जाएगा, आठ एक नौ दस हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह एक बारह हो जाएगा और ये सात एक आठ एक नौ हो जाएगा, माइनस छब्बीस सौ। डबल जीरो ऐसे कर लो, नौ बारह, बारह में छः जाएगा तो छः हो जाएगा, इधर बचेगा आठ, आठ में दो तो छः, छः छः सौ, ऑप्शन फर्स्ट। क्वेश्चन खत्म है। कह रहा है इसको और इसको रोमन संख्या में लिखना है, मतलब अड़तीस को और सैंतालीस को। एक चीज़ समझ समझ लीजिए बच्चों जिसको नहीं पता है, रोमन में इसको, इसके लिए रोमन वाले जो, रोमन एक देश है बच्चों, रोमन जो था वहाँ की रोमन पद्धति चली, जैसे इसको वन वो लोग मानते हैं और इसी को जब वो दो बार लिख देंगे तो कहेंगे इसको दो है, मैक्सिमम वो तीन बार इसको लिख सकते हैं, फिर उसके बाद दूसरा बदल जाता है नियम, अब तीन हो जाएगा इसके लिए। चार लिखने के लिए उन्होंने क्या किया, जैसे ये पाँच का सिंबल होता है, लेकिन चार लिखने के लिए उन्होंने ये बताया कि अगर कोई छोटी संख्या, इससे कोई छोटी को, ये अंक है, डिजिट है बच्चों, इससे अगर कोई इससे पहले छोटा आ जाएगा, मतलब बड़े से पहले कोई छोटा आ जाएगा, इनको घटा कर पढ़ा जाता है। मतलब क्या, जैसे देखिए ये पाँच होता है, वी पाँच है, ये वन है, तो पाँच में से एक घटा कर पढ़ेंगे, मतलब ये छोटा पहले आ गया क्या, ये बड़ा अंक है पाँच है, पाँच के पहले एक आ गया, छोटा आ गया, तो इसको घटा कर पढ़ा जाता है, इसका मतलब ये चार पढ़ा जाएगा। और पाँच लिखने के लिए यही लिखेंगे। क्लियर है? ऐसे ही हम लोग करते हैं। जैसे यक्स है, यक्स का मतलब टेन होता है बच्चों, टेन। अगर हमको नौ लिखना है तो नौ इसके एक पहले छोटा लगा दे, दस में से एक घट के पढ़ा जाएगा तो नौ पढ़ा जाएगा। तो आपको बात समझ में आ रही है? हाँ सर आ रही है। चलिए हम लोग लिखते हैं फिर। अड़तीस लिखना है और सैंतालीस लिखना है, तो कहेंगे पहले तो हम तीस लिखेंगे, तीस प्लस अड़तीस होता है तो यक्स, किसी चीज़ को तीन बार से ज़्यादा नहीं लिख सकते, ठीक, अड़तीस तीन बार हो गया। और सर हमें आठ और लिखना है, चलिए आठ लिखो। आठ लिखने के लिए क्या करेंगे, पाँच लिखेंगे और तीन बार इसको लगा देंगे। देखिए ये आठ हो गया, तीस हो गया, तीस आठ अड़तीस हो गया। और ऐसा कहीं है? अरे है सर, ये देखो चौथे वाले में है और किसी ऑप्शन में नहीं है, किसी ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन चौथा हो गया। पर सैंतालीस को भी लिखना है, सिखा देते हैं आपको। पहले तो क्या लिखेंगे बच्चों, चालीस लिखेंगे। कहें सर चालीस लिखना है तो चार बार यक्स को लिख दीजिए, तो कहेंगे गधे हो क्या, हमने कहा है आपको तीन बार ही लिख सकते हो यक्स किसी संख्या को, तो कहेंगे हाँ सर आप तो बताए हैं, इसका मतलब अभी तीन बार लिख दिए, तीस हो गया। अब तीस का मतलब क्या हुआ, अब तो फंस गई बात, अब तो बात फंस रही है, फंस नहीं रही है। आपको ये पता होना चाहिए यल जो होता है बच्चों वो भी 50 माना जाता है। यल को क्या मानते हैं, 50 मानते हैं। बात तो कहीं अब सर आ जाएगा 50, अगर यल होता है तो इसके पहले अगर छोटा यल लिख दो 40 माना जाएगा, और 40 के बाद तो कितना जोड़ना है, 7 और लिख देना, तो हो गया काम हमारा। हमके ऐसे ही तो सीखोगे आप लोग। चलिए सिखाना है हमको ना, ये एक, अ, तीन ये तो हम लोग नहीं लिख सकते, फिर ये हम लोग गलत कर रहे हैं, इसे ज़्यादा नहीं कर सकते। कहेंगे यल और इसके एक पहले 10 लिख देंगे तो ये 50 में चार दस घट के 40 माना जाएगा, और 40 7 और जो लिखना है तो 5 और 2 लिख देंगे तो ये देखो हो गया, मतलब ऑप्शन हो गया डी। क्लियर रोमन, रोमन समझ में आएगा। 2 का स्थानीय मान 2 है जी कहाँ, ये देखो दूसरे उसके बाद 2 अंक है तो 200 हो गया, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं थी। क्या देखो जाति मान आ गया ना, मैंने कहा है फेस वैल्यू, इसको फेस वैल्यू बच्चों बोलते हैं, फेस वैल्यू या अंकीय मान बोलते हैं। तो हम कहें जिसका स्थानीय मान जाति मान पूछेगा तो वही हो जाएगा, 5 का पूछ रहा है तो आंसर 5 ही हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट। अब कह रहा पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती का मतलब बच्चों होता है पीछे जाना, पूर्व का मतलब पीछे, पीछे जाना, तो इसका पूर्ववर्ती का मतलब एक घटा कर जाओगे पीछे, इसका मतलब आ जाएगा यहाँ 76, ऑप्शन क्या हो जाएगा 76, ऑप्शन डी। क्लियर। अनुवर्ती बोलता है, अनुवर्ती का मतलब देखिए यहाँ दो शब्द बोल सकते हैं बच्चों, एक मिनट, अनुवर्ती सक्सेसर एंड प्रेडिसेसर। अब देखिए अनुवर्ती या इसी को उत्तरवर्ती बोल देता है बच्चों, उत्तरवर्ती, उत्तर का मतलब आगे, उत्तरवर्ती। बात समझ में आ रही है? हाँ सर समझ में तो आ रही है, ठीक है। चलिए तो इसका उत्तरवर्ती एक सौ छियानवे का क्या हो जाएगा बच्चों, एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ सत्तानवे। उत्तर का वर्ती का मतलब इसी को आप जानते हैं कि आप क्या बोल देते हैं, अनुवर्ती बोल दिया जाता है, ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। एक जोड़ देंगे छियानवे सत्तानवे हो जाएगा। एक से सौ तक की गिनती लिखने पर अंक, लिखने पर अंक एक कितनी बार आएगा? अरे जी क्या क्वेश्चन पूछ लिए आपसे, अरे सोचो सोचो सोचो। एक पहले तो हम एक से दस के बीच देखेंगे बच्चों, इसको गिनना पड़ेगा अच्छे से। एक से दस के बीच देखेंगे, कहेंगे एक से दस के बीच सर दो बार दो एक आएगा, दो बार आएगा नहीं आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस में एक बार है एक और दूसरे में एक बार है, तो दो बार एक से दस के बीच आया। फिर ग्यारह से चलेंगे, ग्यारह में आएगा दो बार स्टार, ठीक है, ठीक है ना, और नौ बार इसके बीच आएगा, तो कहेंगे सर दस, ग्यारह और बीस के बीच तो कितना बार आएगा, दो बार तो यहाँ आ चुका है और नौ बार इनके बीच आएगा, नौ बार के लिए आठ बार आएगा, क्योंकि ग्यारह के बाद बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, उन्नीस का मतलब नौ बार आएगा, तो आठ बार ये आठ दो दस बार आएगा, दस बार इनके बीच आ गया, ठीक है। अब हम लोग कहाँ से स्टार्ट करेंगे, अब सबके बीच कितना कितना आएगा, एक एक बार ही आएगा, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग कहाँ से स्टार्ट करेंगे, जैसे इक्यानवे, अब यहाँ बारह बार तो ऐसे हो गया, आप कहेंगे हाँ सर। अब हम अगर तीस से स्टार्ट करेंगे, इक्कीस से स्टार्ट करेंगे, एक बार यहाँ आएगा फिर अब नहीं आएगा, इक्कीस तीस के बीच एक बार, और फिर इकतीस से चालीस के बीच एक बार, ऐसे सब एक एक बार आता जाएगा। और समझिए कहाँ तक हमें जाना है, तो ये बीस तक तो ऐसे हो गया, बारह बार ऐसे हो गया, ठीक है। अब देख कहीं और संभावना है तो कहेंगे सर बारह के बाद आठ बार तो और चला जाता, आठ बार तो और आएगा, मतलब कुल कितनी बार आएगा, बीस बार आएगा। कैसे आठ बार कैसे आएगा, इक्कीस से लेकर तीस के बीच एक बार, इकतीस से लेकर चालीस के, चूंकि इसी में आ रहा है सिर्फ, और कहीं तो आएगा नहीं, कहीं और आएगा, सोच के बताओ। आ, कहेंगे हाँ सर दो बार तो कहीं एक आने के अब चांस है ही नहीं है, ठीक है। तो बात आपको समझ में आ गई है कहाँ तक चलेंगे, आठ बार और आएंगे, चूँकि बीस इक्कीस से लेकर तीस के बीच एक, चालीस फिर चालीस पचास के बीच, पचास से साठ के बीच, साठ से एक, एक सत्तर के बीच, सत्तर से अस्सी के बीच, एक एक बार मतलब आठ बार और आएगा तो आठ बीस बार कुल आएगा। तो आपको समझ में आ गई। चलिए अगला, इसमें कह रहा है अट्ठानवे चौवन में क्या जोड़ा जाए कितना प्राप्त हो, हमें नहीं पता है कितना जोड़ा जाए, हमें पता है एक चीज़ की हम यक्स मान लेते हैं, नहीं जो पता है तो यक्स मान लो। क्या जोड़ा जाए कितना मिल रहा है, टेन थाउजेंड मिल रहा है, इसको इधर लाओगे घट जाएगा तो यक्स का मान आ जाएगा, घटा दो छः, इधर घटाएंगे नौ, नौ में से पाँच जाएगा तो चार, अब चार छः, चार छः तो ऑप्शन इसी में है, घटा दो, आंसर आपका यही हो जाएगा, तब कुछ करने की जरूरत नहीं, मतलब एक एक सौ छियालीस आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? कहेंगे हाँ सर क्लियर है, आप इतना गजब समझा रहे हो तो बिल्कुल आएगा। कह रहा है एक संख्या को सत्ताईस से गुणा करने पर यह प्राप्त होता है तो वह संख्या ज्ञात करो। हमें नहीं पता एक संख्या है कौन थी, हम कहेंगे वो संख्या जो एक्स थी, उसी में हम सत्ताईस का जब गुणा करें तो गुणनफल चालीस पचास आया। क्लियर है? अब कहेंगे ये सर नौ से कटेगा, कटेगा, चूँकि पाँच और चार का नौ होता है, नौ नौ से न कटता है क्या, नौ तीन सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, फिर तीन से काटेंगे तो तीन एकम तीन, तीन पचे पंद्रह, एक सौ पचास। यक्स का मान कितना आ गया, कितने से गुणा किया गया, एक सौ पचास से गुणा किया। कहीं हाँ ऑप्शन में, कहीं हाँ ऑप्शन तो है, चौथा ऑप्शन सही है, चौथा तो है ना। देखिए इसको कह रहा है आरोही क्रम में लिखिए। आरोही क्रम का मतलब होता है बच्चों, आरोही क्रम का मतलब बढ़ते क्रम। देखो बोल भी दिया, मतलब सबसे छोटा पहले लिखो। तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? अच्छा आरोही क्रम में लिखा जाए तो सबसे बड़े ढूंढ लो, इसमें सबसे बड़ा कौन है, बारह उनहत्तर है क्या? सबसे बड़ा तो वही है ना, बारह उनहत्तर है ना सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा बारह उनहत्तर, तो ऑप्शन ये ए हो जाएगा। कुछ भी करने की जरूरत नहीं थी। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी क्या कह रहा है, थोड़ा सा बड़ा बड़ा दिया लिखकर। एक छात्र के पास पांच पेन अलग अलग रंग के, लाल पेन पंद्रह सेंटीमीटर के, हरा पेन बारह सेंटीमीटर का और नीला पेन सत्रह सेंटीमीटर का और यहाँ पीला पेन चौबीस सेंटीमीटर का, काला पेन इक्कीस सेंटीमीटर। यदि वह छात्र इन पेनों को आरोही क्रम में लगाए, अब आरोही क्रम में लगा लो, क्लियर पता चल जाएगा। ठीक है, पांच पेन है। अब पहले को किसको लिखोगे? कहेंगे सर हम सबसे आरोही क्रम में लगाने के लिए तो हम सबसे पहले लिखेंगे बारह को, फिर कहेंगे हम पंद्रह को लिखेंगे सर। दूसरा कहेगा सर तीसरा कोई लड़का होगा तो कहेंगे हम सर सबसे पहले इसके बाद सत्रह को लिखेंगे, फिर लिखेंगे इक्कीस को, फिर लिखेंगे चौबीस को। अब इतना तो लिख लिए। यदि वह छात्र इन पेनों को आरोही क्रम के बॉक्स में रखे तो मध्य में कौन आएगा? मध्य में मतलब बीचों बीच, दो इधर से छोड़ दो, दो इधर से, बीच में कौन आ रहा है? सत्रह आ रहा है। तो कहेंगे सत्रह आ रहा है सर, लेकिन सत्रह को क्या बोला जाए? नीला पेन सत्रह है तो इसका मतलब इसको नीला बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? नीला। कहेंगे हाँ सर ऑप्शन तो होगा जरूर, बी ऑप्शन हो जाएगा। तो ये था वीडियो, आपको पूरा पूरा मैंने करवा दिया है। हाँ, जो अभ्यास वाले चैप्टर हैं, जो अपने से प्रयास करने वाले क्वेश्चन आते हैं, प्रैक्टिस के लिए आते हैं, वो भी मैं करवा दूंगा बच्चों। तो I hope आपको पसंद आया होगा वीडियो। पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बच्चे। मिलते हैं ऐसे ही वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर।